हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त amit kashyap और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel judgements in criminal law. Friends, Allahabad high court ने आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण जजमेंट दिया है और उस जजमेंट में Allahabad High court ने कहा है कि Court marriage से पहले जो mandatory प्रोविजन था फॉर पब्लिकेशन ऑफ नोटिस, जो पब्लिश किया जाता था for the public at large to invite any objection on that marriage, वह mandatory नहीं है बल्कि directory है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर पब्लिकेशन ऑफ नोटिस जो है वह mandatory नहीं है, अगर directory है तो वह डायरेक्शन जो है वह कौन देगा और उस डायरेक्शन का इस marriage पर क्या असर पड़ेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। और अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं then don't forget to subscribe my channel and press the bell icon to get all the latest notifications. So let start this video. Friends, the special marriage act यानी जिसे हम बोलचाल की भाषा में Court marriage भी कहते हैं, इसके अंतर्गत अगर किसी को भी शादी करनी होती है तो उस कपल को दो एप्लीकेशन फॉर्म भरने होते हैं और इसके साथ ही अपने आइडेंटिटी प्रूफ, एड्रेस प्रूफ और एज प्रूफ देना होता है और उन दोनों फॉर्मों को भरना होता है विथ एफिडेविट। उस फॉर्म में यह भी डिक्लेयर करना होता है कि कोई भी व्यक्ति जो है क्या वह अनमैरिड है या फिर शादीशुदा है। अगर वह शादीशुदा था तो उसका स्पाउस जो है वो क्या एक्सपायर कर चुका है या फिर वो डाइवोर्सी है, और इस संबंध में भी उसे प्रूफ देना होता है। इन सारे प्रूफ्स को देने के बाद और फॉर्म को भरने के बाद जब आप एप्लीकेशन फॉर्म जमा करते हैं तो from the date of filing that application form 30 दिनों के बाद फिर वह कपल शादी कर सकते हैं। इन 30 दिनों के अंतर्गत जो भी एप्लीकेशन फॉर्म फाइल किया जाता है उस एप्लीकेशन फॉर्म की एक प्रति को जो भी रजिस्ट्रार ऑफिस होता है, marriage रजिस्ट्रार ऑफिस होता है, उस marriage रजिस्ट्रार ऑफिस के नोटिस बोर्ड पे लगा दिया जाता है फॉर पब्लिक एट लार्ज कि अगर किसी को भी उस marriage पर कोई भी ऑब्जेक्शन है तो वह उस पर ऑब्जेक्शन को फाइल कर सकता है। अगर उस नोटिस के ऊपर कोई भी ऑब्जेक्शन फाइल नहीं होता है तो कपल जो है वह 30 दिनों के बाद शादी कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई ऑब्जेक्शन फाइल कर देता है for any X Y Z reason, तो फिर उस ऑब्जेक्शन पर पहले जो भी marriage ऑफिसर होते हैं वह इंक्वायरी करते हैं और इंक्वायरी के बाद अगर वह देखते हैं कि कोई समस्या नहीं है और सब कुछ ठीक है, सारे डॉक्यूमेंट्स ठीक है और कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वह शादी, शादी की इजाज़त देते हैं। और अगर कुछ भी गड़बड़ी पाया जाता है तो वह उस शादी को रजिस्टर करने से भी इनकार कर दे सकते हैं।
अगर कोई ऑब्जेक्शन नहीं आता है तो 30 दिन के बाद वह कपल शादी कर सकते हैं और अगर कोई ऑब्जेक्शन आता है तो उस ऑब्जेक्शन के निपटारे के बाद ही फिर वह कपल जो है वह इस special marriage act 1954 यानी Court marriage के अंतर्गत शादी कर सकते हैं। तो यह है पूरी प्रक्रिया इन शॉर्ट। अब Allahabad high court का जो जजमेंट है वह special marriage act 1954 के अंतर्गत एप्लीकेशन को फाइल करने के बाद जो पब्लिकेशन ऑफ नोटिस है इसी से संबंध रखता है। हुआ यूं कि Allahabad high court में एक व्यक्ति HABEAS CORPUS फाइल करता है जिसके डिटेल्स आपको अपने स्क्रीन पर नजर आ रहे होंगे। इस केस में पिटिशनर का कहना था कि उसकी शादी जो है वह एक लव marriage थी और उन्होंने Court marriage किया था और Court marriage के बाद उनकी वाइफ जो है वह उनके फादर इन लॉ के साथ रह रही हैं और अब फादर इन लॉ जो हैं वह अपनी बेटी को आने नहीं दे रहे हैं क्योंकि वह इस marriage के खिलाफ थे, जबकि इनकी वाइफ भी यही चाहती हैं कि वह आकर मेरे साथ रहें। इसके बाद Allahabad high court notice issue करते हैं और इनकी वाइफ, पेटिशनर की वाइफ और इनके फादर इन लॉ दोनों कोर्ट में हाजिर होते हैं। लड़की अपने हस्बैंड के द्वारा कही गई बातों का सपोर्ट करती है और कहती है कि उन्होंने लव marriage किया था और वह चाहती हैं कि अब वो अपने हस्बैंड के साथ रहें। दोनों एडल्ट हैं इसलिए उनको रोका जाना बिल्कुल ही गैर कानूनी है। इसके बाद पेटिशनर के फादर इन लॉ भी इस बात की सहमति दे देते हैं कि चूंकि दोनों एडल्ट थे और दोनों ने अब शादी कर ली है तो दोनों हंसी खुशी अपने जीवन को आगे बढ़ाए। इस दौरान बहस के बीच में पति पत्नी ने कोर्ट से कहा कि Court marriage के दौरान जो पब्लिकेशन ऑफ नोटिस का जो प्रावधान है वह नहीं होना चाहिए and it infringes the fundamental rights of a person. उनका कहना था कि इससे काफ़ी समस्याएं उत्पन्न होती हैं और जब दो एडल्ट्स एक साथ रहने को तैयार हैं, already verified by various documents, तो फिर इसमें कोई ऑब्जेक्शन किसी को भी नहीं होना चाहिए। और चूंकि the special marriage act 1954 के अंतर्गत किसी भी रिलीजन के लोग शादी कर सकते हैं तो फिर इसमें कोई ऑब्जेक्शन होना ही नहीं चाहिए। इसलिए ये जो पब्लिकेशन ऑफ नोटिस है for inviting objection on that marriage, यह यह कपल्स के फंडामेंटल राइट को इन्फ्रिंज करता है। पति पत्नी द्वारा किए गए इस सबमिशन पर ऑनरेबल Allahabad High court संज्ञान लेते हैं और न ही सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट को बल्कि सेंट्रल गवर्नमेंट को भी इस बाबत एफिडेविट फाइल करके अपने जवाब को दाखिल करने के लिए कहते हैं। और पूरी सुनवाई के बाद ऑनरेबल हाई कोर्ट यह ऑब्जर्व करता है कि भारत में जो शादियां हैं वो दो तरीके से होती हैं, पहला पर्सनल लॉ के तहत और दूसरा the special marriage act 1954 के तहत, जिसे आम बोलचाल की भाषा में Court marriage भी कहा जाता है।
कोर्ट ने यह ऑब्जर्व किया कि भारत में अधिकतर शादियां जो हैं वह पर्सनल लॉ के अंतर्गत होती हैं और पर्सनल लॉ के अंतर्गत होने वाले शादियों में किसी भी प्रकार के नोटिस को इशू करने की आवश्यकता नहीं होती है। पर्सनल लॉ के अंतर्गत अगर सपोज आप हिंदू हैं तो सिर्फ आपको पंडित को खबर देनी होती है, उनको बुलाना होता है और उसके बाद पूरे समाज के सामने वह शादी हो जाती है। इसके लिए प्रायर नोटिस देने की आवश्यकता नहीं है और न ही उस शादी के बाबत प्रायर किसी भी तरह के किसी भी पब्लिकेशन की आवश्यकता पड़ती है। इसके बाद अगर पर्सनल लॉ के द्वारा की गई शादी किसी भी तरह से गैर कानूनी है तो फिर उस शादी को चैलेंज किया जाता है और ऑनरेबल कोर्ट के द्वारा वॉइड या वॉइडेबल डिक्लेयर कराया जाता है। लेकिन special marriage act में प्रायर नोटिस देना पड़ता है। ऑनरेबल कोर्ट ने फर्दर ऑब्जर्व किया कि जब पर्सनल लॉ में कोई प्रायर पब्लिकेशन ऑफ नोटिस की आवश्यकता नहीं है तो special marriage act 1954 के अंतर्गत भी प्रायर पब्लिकेशन ऑफ नोटिस की कोई विशेष आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अगर इस एक्ट के अंतर्गत की गई शादियों में भी कुछ खामियां बाद में निकलती हैं या फिर यह पाया जाता है कि यह कानूनी प्रावधानों का उल्लंघन करके इस शादी को किया गया है, तो फिर इस the special marriage act 1954 के अंतर्गत की गई शादियों को भी वॉइड या वॉइडेबल घोषित किया जा सकता है, बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से पर्सनल लॉ में की गई शादियों को वॉइड या वॉइडेबल घोषित किया जा सकता है। इसलिए इस एक्ट के अंतर्गत भी प्रायर पब्लिकेशन ऑफ नोटिस की कोई बहुत आवश्यकता नहीं है। और दूसरी बात यह है कि it also infringes the fundamental right of a person, क्योंकि दो व्यक्ति हैं, दोनों एडल्ट हैं, दोनों शादी करना चाहते हैं और द special marriage act के अंतर्गत यह भी अलाउड है कि वह चाहे किसी भी जाति और धर्म के हों, वह court marriage के अंतर्गत यानी कि द special marriage act 1954 के अंतर्गत शादी कर सकते हैं। तो इस परिस्थिति में नोटिस लगाना और उस पर ऑब्जेक्शन इनवाइट करने का कोई औचित्य नहीं बनता है। और दूसरी बात कि इस तरह के पब्लिकेशन ऑफ नोटिस जो है it also infringes the fundamental right of a couple. Finally honourable high court ने इन सारी बातों को ऑब्जर्व करने के बाद यह होल्ड किया कि special marriage act 1954 यानी कि court marriage के अंतर्गत जो प्रायर पब्लिकेशन ऑफ नोटिस का प्रावधान है, that is infringement of a fundamental right of a couple. लेकिन ऑनरेबल Allahabad High court ने यह भी होल्ड किया कि यह जो प्रावधान है वह मैंडेटरी नहीं है बल्कि directory है, यानी कि अगर कपल चाहें तो वह अपनी इच्छा से इस बात की इजाज़त marriage ऑफिसर को दे सकते हैं कि वह उनके उस एप्लीकेशन के एक प्रति का पब्लिकेशन जो है वह नोटिस बोर्ड पे कर सकता है। अगर कपल के इजाज़त के बाद उस एप्लीकेशन फॉर्म की एक प्रति को अगर पब्लिश किया जाता है तो in that condition it will not infringe the fundamental right of that couple. अंत में ऑनरेबल Allahabad High court ने यह स्पष्ट कर दिया और होल्ड किया कि special marriage act 1954 के अंतर्गत जो भी कपल शादी करना चाहते हैं उनको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ साथ लिखित रूप में यह देना होगा कि वह पब्लिकेशन ऑफ नोटिस चाहते हैं या नहीं चाहते हैं, और अगर उनका कंसेंट नहीं होगा तो marriage ऑफिसर जो हैं वह नोटिस पब्लिश नहीं करेंगे। लेकिन Allahabad High court ने यह भी स्पष्ट कर दिया कि अगर व्यक्तिगत रूप से marriage ऑफिसर को शादी के संबंध में अगर कोई ऑब्जेक्शन हो, शक हो regarding the identification of the couple, regarding age of the couple या फिर regarding the consent of the marriage, तो it will be open to the marriage officer कि वह इस संबंध में कोई वेरिफिकेशन भी करवा सकते हैं, कोई डॉक्यूमेंट्स जरूरी हो तो कपल से मांग भी सकते हैं या फिर इस संबंध में कोई इंक्वायरी भी करवा सकते हैं और उसके बाद इस पर निर्णय ले सकते हैं कि इस marriage को वह अलाउ करेंगे या फिर नहीं करेंगे। तो ऑनरेबल Allahabad High court के इस जजमेंट से जो समझने वाली बात है वह यह है कि Court marriage में प्रायर पब्लिकेशन ऑफ नोटिस जो होता था एप्लीकेशन फॉर्म दाखिल होने के बाद, वह mandatory नहीं है बल्कि directory है, और यह सहमति कपल को देना होगा कि वह इस नोटिस का पब्लिकेशन चाहते हैं या नहीं चाहते हैं, और अगर वह इसका पब्लिकेशन नहीं चाहेंगे तो marriage ऑफिसर उनको मजबूर नहीं कर सकता है for the publication of notice, और नहीं marriage ऑफिसर को उस नोटिस को पब्लिश करना होगा। लेकिन अगर marriage ऑफिसर को कोई पर्सनली ऑब्जेक्शन हो, उन्हें अगर लगे कि यह आइडेंटिफिकेशन जो है वह गलत है, जाली है, एड्रेस प्रूफ के संबंध में कोई शक हो या फिर एज के संबंध में कोई शक हो, या फिर उन्हें लगे कि जो कंसेंट दिया जा रहा है marriage के लिए वह बाई फोर्स है, तो फिर इस संबंध में marriage ऑफिसर को यह पूरी तरह से छूट है कि वह कोई इंक्वायरी करा सकता है, वेरिफिकेशन करा सकता है या किसी भी तरह के डॉक्यूमेंट्स को वह कपल से मांग सकता है। और अगर इसमें कोई भी गड़बड़ी पाई जाती है तो marriage ऑफिसर को यह पूरी तरीके से अधिकार है कि वह उस शादी को रजिस्टर करने से मना कर दे। आशा करता हूं आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.